दोस्तों नमस्कार। हम लोग भारतीय संविधान तथा राज्य व्यवस्था के संवैधानिक विकास क्रम को देख रहे थे और इसी के अंतर्गत हमने आपसे ब्रिटिश काल के द्वारा लाए गए विभिन्न चार्टर व भारत परिषद अधिनियम तक की बात की थी और अंतिम रूप से कहा था कि भारतीय परिषद अधिनियम 1919 या परिषद के रूप में अंतिम अधिनियम होगा। इसके बाद फिर 1910 के बाद के दशक में कई परिवर्तन होते हैं। 1909 के भारत परिषद अधिनियम में ब्रिटिश के द्वारा मुस्लिमों के बीच फूट डालने की कोशिश की जाती है और मुस्लिमों को धर्म के आधार पर, सांप्रदायिकता के आधार पर अलग प्रतिनिधित्व प्रदान किया जाता है। किंतु 1916 का लखनऊ सम्मेलन होता है कांग्रेस का, जिसमें मुस्लिम लीग, गरम दल व नरम दल दोनों का आपस में समझौता हो जाता है। मुस्लिम लीग और कांग्रेस का गरम दल और नरम दल आपस में एक बार फिर से मिल जाते हैं। तो ऐसे में अब वहीं दूसरी तरफ महात्मा गांधी का भी 1915 में भारत आगमन हो चुका होता है और 1917 में चंपारण आंदोलन भी वे सफलतापूर्वक भारत में कर चुके होते हैं। ऐसी स्थिति को देखते हुए ब्रिटिश सरकार को अब लगले, लगने लगा कि भारतीय जनता में असंतोष एवं आक्रोश की भावना फिर से बलवती हो गई है, पनप गई है, अतः इसे समय रहते कम करने का प्रयास किया जाए। तो इसी को ध्यान में रखते हुए 20 अगस्त 1917 में, कब? 20 अगस्त 1917 में, कब की बात हो रही है? तो 20 अगस्त, 20 अगस्त 1917 को ब्रिटिश सरकार के द्वारा यह घोषित किया जाता है कि उसका उद्देश्य भारत में क्रमिक रूप से एक उत्तरदायी सरकार का गठन करना है। तो ये 20 अगस्त 1917 को घोषणा हो जाती है और इसी के बाद ब्रिटिश सरकार घोषित करती है, हम आपके शासन के लिए एक, आपके लिए एक भारत शासन अधिनियम 1919 ला ले लाने वाले हैं। तो भारतीय शासन अधिनियम 1919, क्योंकि इसमें व्यापक स्तर पर बदलाव किया गया, तो हम समझते हैं कि भारत शासन अधिनियम 1919 है क्या, इसके बारे में समझेंगे। अब इस समय भारत के राज सचिव, जो इस समय भारत के राज सचिव हैं वो कौन है? मांटेग्यू। कौन है? मांटेग्यू। तो इस समय भारत के राज सचिव मांटेग्यू हैं। तथा वायसराय की बात किया जाए तो इस समय भारत के वायसराय कौन हैं? चेम्सफोर्ड हैं। कौन है? चेम्सफोर्ड। तो दोनों के संयुक्त नाम से, यानी पहले भारत का राज सचिव इंपॉर्टेंट पद था तो ये नाम पहले रखा जाता था, जबकि वायसराय का बाद में। तो दोनों को मिला करके भारत शासन अधिनियम 1919 को भारत में मांटेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार के नाम से भी जाना जाता है। मांटेग्यू चेम्सफोर्ड होगा, चेम्सफोर्ड सुधार के नाम से जाना जाता है। क्यों? क्योंकि मांटेग्यू भारत के राज सचिव व चेम्सफोर्ड भारत के वायसराय इस समय थे। अब जान लेते हैं कि परिवर्तन क्या-क्या किया गया, तो आप ध्यान से सुनिएगा। तो परिवर्तन इस भारत शासन अधिनियम 1919 में क्या किया गया, तो पहला, पहला क्या किया गया, तो ध्यान से सुनिएगा। तो भारत में जो विषय थे ब्रिटिश सरकार के पास, उस विषयों को, जो विषय थे ब्रिटिश सरकार के पास, उन विषयों को दो भागों में बांटा गया। एक को कहा गया केंद्रीय विषय और एक को कहा गया प्रांतीय विषय। ध्यान से समझिएगा, विषयों को कितने भागों में बांटा गया? दो भागों में बांटा गया, एक को केंद्रीय विषय और एक को कहा गया प्रांतीय विषय। जो एक केंद्रीय विषय थे, इस पे कानून बनाने का अधिकार किसके पास था? इस पे कानून बनाने का अधिकार केंद्र सरकार पर था। और प्रांतीय में जो प्रांत के गवर्नर होते थे उनको यह शक्ति दी गई कि वो इस पे क्या बनाए, कानून बनाए। तो विषयों को पहले दो भागों में बांटा गया, एक केंद्रीय विषय और दूसरे प्रांतीय विषय। केंद्रीय विषयों पर कानून कौन बनाएगा? तो केंद्रीय विषयों पर कानून केंद्र सरकार के अंतर्गत वायसराय व भारत के राज सचिव के द्वारा बनाया जाएगा। जबकि प्रांतीय विषयों के अंतर्गत प्रांत में जो गवर्नर होगा वो प्रांत से संबंधित विषयों या अर्थात राज्यों के संबंध में कानून बनाएगा। लेकिन ध्यान दीजिएगा, अभी भी एकात्मकता यूनिटे यूनिटरी वाला रूप अभी भी कायम है, क्योंकि सर्वोच्च पावर किसको सौंपी गई, यानी यहाँ का जो वायसराय होता, वायसराय होता। तो ये आपका यहाँ पर विभाजन पहला किया गया। फिर आगे चलकर क्या किया गया, आगे चलकर जो प्रांत थे, प्रांत में ध्यान से समझिएगा, प्रांत में प्रांत या राज्य सूची के विषयों को पुनः दो भागों में बांटा गया। एक को कहा गया हस्तांतरित विषय, एक को क्या कहा गया? हस्तांतरित विषय, और एक को क्या कहा गया? आरक्षित विषय। एक को कहा गया हस्तांतरित विषय और दूसरे को क्या कहा गया? आरक्षित विषय। हस्तांतरित विषय पर कानून बनाने का पावर किसको था? तो हस्तांतरित विषय किसके अंतर्गत? प्रांतों के अंतर्गत जो गवर्नर होते थे, तो हस्तांतरित विषय में गवर्नर अपनी विधान परिषद के जो मंत्री होते थे, यानी विधान परिषद ऐसे मंत्री जो विधान परिषद के प्रति उत्तरदायी होते थे, उनकी सिफारिश या उनकी सलाह पर वो कोई भी डिसीजन या कानून बना सकते थे। जबकि आरक्षित विषय एक गवर्नर के अधीन आरक्षित कर दिया गया, इसमें मंत्रियों से कोई सहायता व परामर्श नहीं लिया जाता था, बल्कि गवर्नर अपनी कार्यपालिका की परिषद से ही इन विषयों में अपने निर्णय व कानून बनाता था या कोई कदम उठाता था। तो ये आपका दूसरा, इसी को जो कि प्रांत में विषयों को दो, दो भागों में बांट दिया गया, तो इसी को कहा जाता है प्रांतों में द्वैध शासन। इसी को क्या कहा जाता? इसी को द्वैध शासन के नाम से जाना जाता है। तो क्वेश्चन अगर एग्जाम में ऐसा पूछा जाए कि प्रांतों में द्वैध शासन कब लागू हुआ, तो 1919 के भारत शासन अधिनियम में इसी द्वैध शासन को आगे चल करके 1935 में ये समाप्त किया जाएगा और इसी को केंद्र स्तर पर लागू किया जाएगा। तो इसी को कहा जाता है प्रांतों को स्वायत्तता ऑटोनॉमी किस अधिनियम के अंतर्गत दी गई थी? तो 1935 के भारत शासन अधिनियम में। और क्या बदलाव किया गया, तो आगे ध्यान से समझिएगा कि भारत में पहली बार हुआ कि भारत में द्विसदनीय व्यवस्था लागू की गई। कैसी व्यवस्था? द्विसदनीय, बाइकैमरलिज्म को लागू किया गया। और द्विसदनीय विषय में क्या था? लोकसभा थी, और दूसरा राज्यसभा। राज्यसभा। तो द्विसदनीय व्यवस्था लागू की गई, लोकसभा और राज्यसभा, इन दोनों के अधिकांश प्रतिनिधियों को प्रत्यक्ष निर्वाचन के माध्यम से निर्वाचित किया जाता था। तो क्वेश्चन पूछा जाए, पहली बार प्रत्यक्ष निर्वाचन की शुरुआत किस भारतीय शासन अधिनियम में की गई? तो भारतीय शासन अधिनियम 1919 के माध्यम से प्रत्यक्ष निर्वाचन की पद्धति को अपनाया गया और द्विसदनीय व्यवस्था अर्थात लोकसभा व राज्यसभा को स्थापित किया गया। अगला क्या परिवर्तन किया गया उसको हम लोग ध्यान से समझते हैं। तो इसी भारत शासन अधिनियम 1919 के अंतर्गत ही अगला क्या किया गया कि जो वोट देने के अधिकार को, जो वोट देने का अधिकार था उसको सार्वभौमिक, आज जिनकी 18 वर्ष से अधिक आयु है उनको समान रूप से मतदान देने का अधिकार है। लेकिन 1919 के भारत शासन अधिनियम में सबको मतदान देने का या मत करने का अधिकार नहीं था। आधार क्या बनाया गया? शिक्षा। अगर आप एजुकेशन, अच्छी शिक्षा प्राप्त कर लेते हो तब, और दूसरा कर, और तीसरा संपत्ति अगर आपके पास बहुत ज़्यादा है, तो ये तीन कंडीशन, तीन आधार बनाए गए, शिक्षा, कर और संपत्ति। अगर ये तीन आपके पास है तभी आपको वोट देने का अधिकार दिया गया, अर्थात सीमित मताधिकार, मताधिकार प्रदान किया गया भारतीयों को। क्या किया गया? सीमित मताधिकार प्रदान किया गया, क्योंकि सभी लोगों को वोट देने का अधिकार नहीं दिया गया था। तो ये सीमित मताधिकार की शुरुआत हो गई। अगला परिवर्तन क्या लाया गया? तो 1919 के भारत शासन अधिनियम में, आपने पीछे वाले से इंटरलिंक कीजिएगा, 1909 के भारत परिषद अधिनियम में मुस्लिमों को सांप्रदायिकता के आधार पर अलग से प्रतिनिधित्व प्रदान कर दिया गया था, आरक्षण प्रदान किया गया था, अर्थात मुस्लिम केवल मुस्लिम को वोट दे सकते थे। 1919 के भारतीय शासन अधिनियम में इसका और ज़्यादा विस्तार किया गया और सांप्रदायिकता के आधार पर सिखों को, भारतीय ईसाइयों को, आंग्ल भारतीयों को तथा यूरोपीय लोगों को और अधिक यानी पृथक निर्वाचन या सेपरेट इलेक्शन का, पृथक निर्वाचन का विस्तार किया गया या अधिकार दिया गया। तो इसमें 1919 के भारत शासन अधिनियम में और ज़्यादा विस्तार किया गया। अगला क्या परिवर्तन किया गया? तो इसी भारत शासन अधिनियम 1919 के अंतर्गत, ध्यान से समझिएगा, भारत शासन अधिनियम 1919 के अंतर्गत लंदन में भारत का एक उच्चायुक्त हाई कमिश्नर ऑफिस, उच्चायुक्त कार्यालय का गठन किया गया। किसका गठन किया गया? तो लंदन में भारत के उच्चायुक्त कार्यालय का गठन किया गया और कुछ कार्यों को जो अभी तक भारत में भारत का राज सचिव करता था, तो कुछ कार्यों को जो लंदन में भारत का उच्चायुक्त कार्यालय था उसको हस्तांतरित या सौंप दिए गए। तो क्वेश्चन पूछा जाए कि लंदन में भारत के उच्चायुक्त कार्यालय का गठन किस किस अधिनियम के अंतर्गत किया गया? तो भारत शासन अधिनियम 1919 के अंतर्गत किया गया। अगला क्या परिवर्तन किया गया? तो 1919 के भारत शासन अधिनियम के अंतर्गत ही जो आप देखते हो यूपीएससी, यूपीएससी जिसकी आप लोग तैयारी कर रहे हो, यूपीएससी के गठन की बात की गई, यानी संघ लोक सेवा आयोग के गठन की बात की गई और इसी अधिनियम के अंतर्गत 1926 में यूपीएससी जो गठित हुआ है वो यूपीएससी संघ लोक सेवा आयोग का गठन भारत शासन अधिनियम 1919 के अंतर्गत कब? 1926 में किया गया। 1926 में किया गया। तो क्वेश्चन पूछा जाए यूपीएससी का गठन, यूपीएससी का गठन कब किया गया? 1926 में किया गया। और किस अधिनियम के अंतर्गत किया गया? तो भारत शासन अधिनियम 1926 के अंतर्गत, ओ 1919 के अंतर्गत 1926 में किया गया। अगला क्या परिवर्तन किया गया? ये पहली बार होगा कि अभी तक केंद्र व राज्य के, केंद्र व एक तरफ केंद्र है एक तरफ राज्य है, तो केंद्र व राज्य के बजट दोनों अभी तक एक साथ यानी केंद्र के अंतर्गत ही राज्य का बजट होता था, लेकिन 1919 के भारत शासन अधिनियम में केंद्र के बजट को राज्य के बजट से क्या कर दिया गया? अलग कर दिया गया। राज्य अपना बजट पास कर सकते थे, पेश कर सकते थे अपनी विधानसभा या विधान परिषद में, और केंद्र केंद्र अपना अपना बजट केंद्र अपने स्तर पर पेश कर सकता था। यानी केंद्र व राज्यों को के बजट को भी अलग कर दिया गया। और किस अधिनियम के अंतर्गत? तो भारत शासन अधिनियम 1935 के अंतर्गत, ओ 1919 के अंतर्गत। अगला क्या परिवर्तन किया गया? तो 1919 के भारत शासन अधिनियम के अंतर्गत एक स्टैट्यूटरी कमीशन, एक स्टैट्यूटरी कमीशन या इसी को क्या कहा जाता? वैधानिक आयोग कहा जाता है। कौन सा आयोग? वैधानिक आयोग या स्टैट्यूटरी कमीशन के गठन की क्या की गई? बात की गई। कहा गया कि 1919 के भारत शासन अधिनियम लागू होने के कितने साल बाद? 10 साल बाद। कितने साल बाद? 10 साल बाद क्या किया जाएगा? स्टैट्यूटरी कमीशन या वैधानिक आयोग का गठन किया जाएगा, जिसका उद्देश्य होगा भारत के लिए एक संविधान सभा का गठन किया जाना, और वह संविधान सभा भारत के लिए सर्वमान संविधान का सुझाव देगी। तो ये आपका किया गया भारत शासन अधिनियम 1919 के अंतर्गत। और ध्यान रहे, जो स्टैट्यूटरी कमीशन है इसके लिए एक कमेटी बनी थी, इसी को क्या कहा जाता? Sedition committee. Sedition committee, sedition committee की सिफारिश पर ये था। किस कमेटी की सिफारिश पे? तो सेडिशन कमेटी की सिफारिश पर क्या किया गया था? यानी स्टैट्यूटरी कमीशन या वैधानिक आयोग का गठन किया गया था, जो उन्नीस सौ उनतीस यानी भारत शासन अधिनियम के 10 साल बाद लागू होने के वो क्या करती, यानी संविधान सभा के गठन पर विचार विमर्श करती और सुझाव देती। इस प्रकार आपका ये भारत शासन अधिनियम 1919 के सारे प्रावधान बहुत अच्छे से आपके हमने डिस्कस कर दिए। अब हम समझते हैं आपको समझ में आ गया होगा। अगर ये आपको वीडियो पसंद आता है, आपके लिए इम्पोर्टेंट लगता है, तो आप इसे अधिक से अधिक लोगों को शेयर करें ताकि अधिक से अधिक लोग, लोग इसका लाभ उठा सकें। धन्यवाद।